आपको Prabhu Yeshu मसीह के नाम में अनुग्रह और शांति प्राप्त हो। Bible में यूहन्ना की पुस्तक उसके नौ अध्याय में एक घटना है, जहाँ पर Prabhu Yeshu और उसके चेले एक स्थान पर से जा रहे थे और उन्होंने एक अंधा व्यक्ति देखा जो मालूम पड़ा कि वो जन्म से अंधा था। तो Prabhu Yeshu के चेलों ने उससे पूछा कि हे गुरु, ये अंधा क्यों पैदा हुआ? क्या इसके पाप थे या इसके मां-बाप के पाप थे? तो Prabhu Yeshu ने अपने चेलों से कहा, ना इसके पाप थे, ना इसके मां-बाप के पाप थे, लेकिन ये इसलिए अंधा जन्मा ताकि इसके द्वारा परमेश्वर के पुत्र की महिमा हो। फिर Prabhu Yeshu उस अंधे से कहता है, या अंधा प्रभु के पास होता है, और Prabhu Yeshu भूमि पर मिट्टी पर थूकता है और उस सनी हुई मिट्टी को उस अंधे के आंख पे लगाता है और उसे कहता है, जा पास में जो सिलोम नाम का कुंड है, पानी का कुंड है, वहां पर अपनी आंख धो और वापस आ। और जब उसने Prabhu Yeshu की आज्ञा को माना और अपनी आंख को सिलोम कुंड में धोया तो उसकी आंखों में रोशनी आ गई। जो जन्म से अंधा था वो अब देखने लगा। सनी हुई मिट्टी Prabhu Yeshu ने उसकी आंख पे लगाई और उसने प्रभु की आज्ञा के अनुसार सिलोम नामक कुंड में अपनी आंखों को धोया और उसको उसने दृष्टि पा ली, जो जन्म से अंधा था। इससे हम क्या सीखते हैं? Prabhu Yeshu मसीह खुद मनुष्य बन गया, इस धरती पर आ गया। आदम जो मिट्टी से बना था, वैसे Prabhu Yeshu मसीह मिट्टी से बने हुए मनुष्य के समान हो गया, लेकिन फिर भी पूरी तौर से पाप रहित था। सिलोम जो कुंड था, सिलोम का नाम होता है भेजा गया। और Prabhu Yeshu मसीह भी जो परमेश्वर का पुत्र है, परमेश्वर पिता के द्वारा भेजा गया ताकि हमारे आंखें खुल सके। पाप के कारण हमारी आंखें अंधी हो गई है। ना हम अपने आप को देख पाते हैं, ना हम उस पवित्र परमेश्वर को देख पाते हैं। जब वो अंधे की आंख खुल गई तो लोग उसको पूछने लगे, तुम कैसे ठीक हो गए?
है ना? कई धर्मगुरु उसको बातों में फंसाना चाहते थे, उसके माँ बाप को धमका रहे थे, क्योंकि वो Prabhu Yeshu से ईर्ष्या रखते थे, उससे चिढ़ते थे, है ना? आज भी बहुत सारे लोग हैं ऐसे। लेकिन उस अंधे ने, जो अंधे से अंधा था पहले और अब ठीक हो गया था, उसने ये जवाब दिया कि मैं सिर्फ एक बात जानता हूं कि पहले मैं अंधा था, पर अब मैं देखता हूं। Once I was blind, but now I see. यदि हम Prabhu Yeshu के पास सच्चे हृदय से आते हैं, पश्चाताप के साथ आते हैं, तो Prabhu Yeshu हमारी आंख भी खोल देता है, है ना? वो जगत की ज्योति है। वो इसलिए इस जगत में आया ताकि हम जो अंधकार में बैठे थे उस बड़ी रोशनी को देख पाए। जब मेरी आंख खुली तो मैं देख पाया कि मेरे हृदय में कितना पाप है, कितनी मलिनता है, कितनी गिरावट है, कितनी बुराई है, कितनी ऐसी बातें हैं जो परमेश्वर की पवित्रता के विरुद्ध है और उसकी दृष्टि में घृणित है। और मेरी आंखें जब खुली तो मैं देख पाया कैसे परमेश्वर मुझसे प्रेम करता है कि मुझ जैसे पापी के खातिर Prabhu Yeshu मसीह मनुष्य बनकर आया और कलवरी के क्रूस पर अपनी जान दी। जैसे बार बार बताते हैं, अपना पवित्र लहू बहा दिया, ताकि जब मैंने विश्वास किया 24 सितंबर 1986 को, उस दिन Prabhu Yeshu मसीह के लहू ने मेरे सारे पापों को धो दिया। Prabhu Yeshu तीसरे दिन जी उठा, आज जीवित है। और यदि आप प्रार्थना करेंगे, उससे पापों की क्षमा मांगेंगे, तो वो आपके पाप क्षमा करेगा और उसको अगर आप दिल में बुलाएंगे तो वो आपके हृदय और जीवन में प्रवेश करेगा। प्रार्थना कीजिए, Prabhu Yeshu आपको आशीष दे।